हेलो नमस्कार साथियों, पाचन तंत्र के पार्ट नंबर तीन में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों बिना किसी बकवास के अपन शुरू करते हैं अपनी क्लास। चलिए, तो अभी तक अपन ने उसमें देख लिया था कि अपन ने ओरल कैविटी यानी मुख गुहा से शुरू किया था। फिर उसके बाद में यहाँ पे जो अपने श्वसन पथ और जो पाचन तंत्र का जो है आहार नाल, इनके रूट को जो कॉमन पैसेज है, जो कॉमन जंक्शन है, उसको अपन ने फेरिंग्स नाम दिया था। उसके बाद में अपन ने यहाँ पे बोला था नेक्स्ट की अपनी यहाँ पर आ जाएगी इसोफेगस, और उसके बाद में फाइनली अपन बात करेंगे कि किसके अंदर ओपन हो जाएगी वो आमाशय के अंदर। तो दोस्तों यहाँ से अपन अपना नेक्स्ट जो पार्ट है उसके अंदर देखने जा रहे हैं अभी आमाशय, जिसको जठर भी बोला जाता है या स्टोमक कह देते हैं। तो आमाशय, स्टोमक या जठर के बारे में अपन इस इस पार्ट के अंदर देखेंगे। दोस्तों आमाशय के यहाँ पर मनुष्य के अंदर अपन देखें तो इसको कितने पार्ट में बांटा हुआ होता है, चार पार्ट में बांटा हुआ होता है। और वो चार पार्ट कौन-कौन से हैं दोस्तों, इस तरफ जो हार्ट की साइड में होता है सबसे पहले उस पार्ट को नाम दे देते हैं कार्डियक। फिर उसके बाद जो ये ऊपर की ओर इस तरफ एक पार्ट रहता है, इस पार्ट को नाम दे देते हैं कार्ड, इसके पहले पार्ट को नाम दे दिया कार्डिया, दूसरे को नाम दे देते हैं फंडस, ठीक है। और जो तीसरा पार्ट इस तरफ रहता है उसको नाम दे देते हैं पाइलोरस, ठीक है। और बीच में जो सबसे बड़ा भाग रहता है उसको नाम दे देते हैं बॉडी। तो चार पार्ट हो गए। सबसे पहला पार्ट कौन सा हो गया, कार्डिया, ऊपर की तरफ कौन हो गया फंडस, बीच में कौन है बड़ा पार्ट बॉडी, और इस तरफ हो गया पाइलोरस। दोस्तों अपने को ध्यान ये रखना है, कई बार आमाशय की अपने को सिंपल सा पूछ लिया जाता है कि अंग्रेजी के कौन से अक्षर के अकॉर्डिंग अपन देखें तो आमाशय की जो है वो शेप होती है। तो यहाँ पे बात करने जाएँ तो वो जे शेप होती है, ठीक है। तो आमाशय किस आकार का होता है, जे आकार का होता है। तो आमाशय का आकार पूछे तो जे आकार होता है। अब अपने को ध्यान रखना है कि यहाँ से छोटी आंत शुरू होती है, तो छोटी आंत और पाइलोरस के बीच में एक वाल्व होता है, जिस वाल्व का नाम होता है पाइलोरिक वाल्व, ठीक है दोस्तों। तो ये कॉमन चीज़ें अपने को ध्यान रखनी है, बिल्कुल सिंपल सी चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ बात करते हैं कि आमाशय की दीवारों में कौन सी ग्लैंड देखने को मिलती है, तो जठर ग्रंथियां या गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पाई जाती है। इनसे क्या होता है, इनसे जठर रस यानी कि गैस्ट्रिक जूस का सिक्रेशन होता है। जठर रस या किसका सिक्रेशन होता है, गैस्ट्रिक जूस का सिक्रेशन होता है। यानी पूछ ले कि आमाशय की दीवारों में कौन सी ग्लैंड देखने को मिलेगी, तो अपन बात कर लेंगे कि अपने को जठर जठर ग्रंथियां गैस्ट्रिक ग्लैंड्स देखने को मिलेगी आमाशय की दीवारों में। और जठर ग्रंथियां या गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या करती है, ये जठर रस या गैस्ट्रिक जूस का सिक्रेशन करती है।
पाइलोरिक वाल्व से भोजन आमाशय से छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचता है और स्मॉल इंटेस्टाइन के भी कौन से पार्ट में पहुंचता है? डिओडिनम में पहुंचता है। ठीक है दोस्तों, तो स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद में अब अपन यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में भोजन आ गया तो अब अपन देखेंगे किसकी बारे में बात करेंगे, स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में। और जो ये स्मॉल इंटेस्टाइन यानी कि छोटी आंत है, आहार नाल का सबसे लंबा भाग होती है। ध्यान रखना है कैसा भाग होती है, सबसे लंबा भाग होती है। इसकी जो लंबाई है लगभग सात मीटर होती है। यहाँ से अगर बात करें तो जो छोटी आंत है वो बहुत ज़्यादा कुंडलित होती है, क्योंकि सात मीटर इसकी लंबाई है और ये बहुत कम स्पेस में क्या रहती है, बहुत ही कम स्पेस में रहती है, तो वहाँ पे ये हाईली कॉइल्ड रहती है, बहुत ज़्यादा कुंडलित रहती है। और इसकी चौड़ाई कम होती है, चौड़ाई की वजह से ही इसे नाम दिया है छोटी आंत। चौड़ाई कम होती है इसलिए छोटी आंत कहते हैं, और जिसकी चौड़ाई ज़्यादा है वो कौन सी आंत है, बड़ी आंत है। ठीक है दोस्तों, अब ध्यान रखना है कि छोटी आंत के कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, डिओडिनम, जेजुनम, इलियम। मैंने पहले ही बताया था, ट्रिक से याद रखना है, डी जे आई। गांव में कहते हैं ना डी जे आई है, कौन I, D J I, dance करो डी जे आई। तो डी जे डिओडिनम, जेजुनम, आई से इलियम। लंबाई के क्रम की बात करें तो जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं इनकी लंबाई क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। सबसे कम लंबाई डिओडिनम की, उसके बाद में जेजुनम की, और सबसे ज़्यादा लंबाई किसकी है, इलियम की। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे आ रही है जो कि क्वेश्चन दे करके जाती है। छोटी आंत में पाचन यानी कि डाइजेशन और अवशोषण यानी कि एब्जॉर्प्शन, ये जो क्रिया है वो सर्वाधिक होती है। मैक्सिमम जो पाचन है, मैक्सिमम जो डाइजेशन है वो छोटी आंत में होता है, और मैक्सिमम जो एब्जॉर्प्शन है, जो मैक्सिमम अवशोषण है वो भी किसके अंदर होता है, छोटी आंत के अंदर होता है। दोस्तों यहाँ से अब छोटी आंत के बाद में भोजन कहाँ चला जाएगा, बड़ी आंत के अंदर, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर। तो नेक्स्ट अपना टॉपिक क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन। ये लंबाई में छोटी आंत से कम होती है, यानी लंबाई में तो छोटी आंत से क्या होती है, छोटी होती है, लेकिन इसकी मोटाई अधिक होती है। मोटाई अधिक होने की वजह से इसे क्या बोलते हैं, बड़ी आंत बोलते हैं। इसके भी कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, सीकम, कोलन और रेक्टम। कितने भाग होते हैं, सीकम, कोलन और रेक्टम। अब अपने को यहाँ पर ये ध्यान रखना है, मलाशय यानी कि रेक्टम जो है उसका अंतिम भाग गुदा या एनस से जुड़ा रहता है, जहाँ से अपचित भोजन को, कैसा भोजन, ऐसा भोजन जिसका पाचन हुआ नहीं है, उस भोजन को मल के रूप में शरीर से बाहर क्या कर दिया जाता है, त्याग दिया जाता है। और जो छोटी आंत है वो छोटी आंत के इलियम तथा बड़ी आंत के सीकम के बीच में एक वाल्व पाया जाता है जिसे अपन इलियोसिकल वाल्व कहते हैं। ये चीज़ अपन ने जब स्ट्रक्चर पढ़ी थी उस टाइम पढ़ा था, ठीक है, कि यहाँ पे देखो इलियम ख़त्म होती है। इलियम ख़त्म होने के बाद में अपन ने बात करी थी कि उससे क्या होता है, यहाँ से सीकम निकलता है, ठीक है, यहाँ से सीकम है।
और इस सीकम में अपन ने एक और बात करी थी कि यहाँ पे एक उंगली नुमा उभार भी रहता है जो सेलुलोज का पाचन करता था, लेकिन अपने में अभी कोई काम का नहीं है, जिसे अपन ने कृमि रूपी परिशेषिका नाम दिया था, ये सीकम नाम दिया था और इसे इलियम नाम दिया। यहाँ पर एक वाल्व होता है और उस वाल्व का नाम अपन ने दिया था इलियोसिकल वाल्व। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है। अब नोट लगा करके यहाँ पे लिखा है कि मानव की जो आहार नाल है उसकी दो संरचनाएं, किसकी? आहार नाल की कितनी संरचनाएं? दो संरचनाएं अवशेषी अंग यानी कि वेस्टिजियल ऑर्गन के रूप में पाई जाती है। अवशेषी अंग यानी कि वेस्टिजियल ऑर्गन के रूप में पाई जाती है। वो दो संरचनाएं कौन-कौन सी है? वो दो संरचनाएं हैं, एक तो अपना थर्ड मोलर टीथ, कौन सा मोलर टीथ है? थर्ड मोलर टीथ, जिसे क्या कहते हैं? विजडम टूथ कहते हैं, विजडम टूथ कहते हैं, थर्ड मोलर टीथ, ठीक है। और एक होती है कृमि रूपी परिशेषिका, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। ये क्या होती है? अवशेषी अंग होते हैं। अवशेषी या वेस्टिजियल ऑर्गन का मतलब है कि वो पहले पूर्वजों में कोई काम आते थे लेकिन अभी अपने अंदर कोई काम नहीं आते हैं, तो ये होते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है कृमि रूपी परिशेषिका या वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स अगर ज़्यादा प्रॉब्लम करती है तो इसका ऑपरेशन होता है और ऑपरेशन के थ्रू इसको क्या करना पड़ता है, काट के निकाल देना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे अपन बात करते हैं कि आहार नाल से संबंधित कुछ ग्लैंड्स, यानी पहले तो अपन ने क्या देखा था, दो पार्ट में इसको तोड़ा था स्टार्टिंग में, जब अपन ने फर्स्ट पार्ट के अंदर अपन ने देखा था, अगर किसी ने नहीं देखा हो तो जो यहाँ पे प्लेलिस्ट दे रखी है उससे से पार्ट फर्स्ट सेकंड सारे जा कर के देख सकते हैं। तो वहाँ पे अपन ने देखा था कि आहार नाल के लिए अपन ने दो पार्टों में बांटा था इसको, एक तो इससे रिलेटेड संरचनाएं और दूसरा इससे रिलेटेड ग्लैंड्स। तो संरचनाएं अपनी कंप्लीट हो गई है, अब अपन पढ़ेंगे ग्लैंड्स। ये कंप्लीट होने के बाद में अपन पढ़ेंगे पाचन की फिजियोलॉजी यानी कार्यकी और चैप्टर खत्म। तो देखिए दोस्तों, आहार नाल से संबंधित ग्रंथियां अब अपन इसके अंदर देखने जाएंगे, यानी ग्लैंड्स कौन-कौन सी होती है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करने जाएं तो वो है लार ग्रंथियां, सलाइवरी ग्लैंड्स। दूसरी यहाँ पर बात करें तो कौन इंपॉर्टेंट रोल कर अदा करती है, अग्नाशय या पेनक्रियाज। और तीसरी अगर अपन बात करने जाएं तो लीवर या यकृत। ये तीन बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथियां होती है और इनको अपन बाह्य ग्रंथियां बोल देंगे। आहार नाल से अलग होती है लेकिन अपने स्रावण को आहार नाल में छोड़ देती है, उसके अकॉर्डिंग अपन ने इसे बाह्य ग्रंथियां बोला है। यानी ये ऐसी ग्रंथियां हैं तीनों की तीनों जो कि आहार नाल के अंदर स्थित नहीं है, आहार नाल से बाहर स्थित है, लेकिन इनका जो सिक्रेशन होता है वो आहार नाल के अंदर ये छोड़ती है। इनका जो स्रावण होता है वो कहाँ छोड़ती है, आहार नाल के अंदर छोड़ती है। इसलिए आहार नाल के अकॉर्डिंग बाह्य ग्रंथियां हैं, ठीक है। आहार नाल के अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें तो आहार नाल के बाहर पाई जाती है और इनका स्रावण है वो आहार नाल के अंदर छोड़ती है।
लेकिन कुछ ग्रंथियां ऐसी भी है जो आहार नाल के अंदर पाई जाती है और अपना सिक्रेशन भी आहार नाल के अंदर ही छोड़ती है। तो आंतरिक ग्रंथियां यानी कि आहार नाल के अंदर स्थित है, उन ग्रंथियों की यहाँ पर बात हो रही है। सबसे पहले बात करें तो कौन सी है? जठर ग्रंथियां यानी गैस्ट्रिक ग्लैंड्स है। दूसरी इसके अंदर कौन सी है? श्लेष्म ग्रंथियां यानी म्यूकस ग्लैंड्स है। तीसरी कौन सी है? ब्रूनर्स ग्लैंड्स यानी ब्रूनर्स ग्लैंड्स बोल देंगे। और चौथी है इसमें लीबरकुहन की दरारें, क्रिप्स ऑफ लीबरकुहन। यानी टोटल यहाँ पर सात ग्लैंड अपन पढ़ेंगे, सात टाइप की, जिसमें सबसे पहले है सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, पेनक्रियाज और लीवर, जो तीन है ये तीनों आहार नाल के बाहर होती है और अपना सिक्रेशन आहार नाल में डालती है। लेकिन आगे आने वाली ये चार है वो आहार नाल के अंदर ही स्थित होती है। और जैसे अपन ने बात करी थी आमाशय के अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती है, ठीक है, तो आहार नाल में ही अपना ये क्या करती है, सिक्रेशन छोड़ती है। तो सबसे पहले अपन अब यहाँ पे एक एक करके स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले अपन देखेंगे लार ग्रंथियाँ। दोस्तों लार ग्रंथियाँ जो है मनुष्य के शरीर में क्या होती है, तीन जोड़ी लार ग्रंथियाँ होती है, ठीक है। सबसे पहले अपने ये जो कान है, कांच के कान के नीचे एक उल्टे पिरामिड के आकार की ग्लैंड होती है। कैसी होती है? उल्टे पिरामिड के आकार की ग्लैंड होती है, जिसे अपन क्या नाम से जानते हैं, जिसको अपन जानते हैं पेरोटिड ग्लैंड के नाम से। दोस्तों इसमें ध्यान ये रखना है कि कान के नीचे ये जो पैरोटिड ग्लैंड होती है उल्टे पिरामिड के आकार की, ये सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है। और ये जो पेरोटिड ग्लैंड है, जो कान के नीचे उल्टे पिरामिड के आकार की पेरोटिड ग्लैंड है, ये अपना जो सिक्रेशन है लार का वो ओरल कैविटी तक पहुंचाती है, वो स्टेंसन डक्ट यानी स्टेंसन नलिका के द्वारा पहुंचाती है। और इसका सिक्रेशन पहुंचता कहाँ है, जो अपन ने बात करी थी कि अपने यहाँ पर क्या होते हैं, इंसाइजर होते हैं, फिर एक कैनाइन होता है, फिर क्या होते हैं, प्रीमोलर होते हैं, ठीक है, फिर क्या होते हैं, मोलर होते हैं। तो जो अपर जो के सेकंड मोलर होता है, अपर जो का कौन सा मोलर होता है, सेकंड मोलर होता है, उसके पास आकर के स्टेंसन डक्ट खुलती है और अपना जो लार का सिक्रेशन है वो वहाँ पर छोड़ती है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले अपने बात हो गई यहाँ पर कौन सी ग्लैंड हो गई, पेरोटिड ग्लैंड। पेरोटिड ग्लैंड है वो सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है। ये क्या करती है, स्टेंसन नलिका के द्वारा अपना जो लार का सिक्रेशन होती है सेकंड मोलर के पास ला करके छोड़ती है। कौन सा सेकंड मोलर, अपर जो के सेकंड मोलर के पास ला करके अपना सिक्रेशन छोड़ देती है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर अब अपन दूसरी जो ग्लैंड है उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे दूसरी ग्लैंड है अपनी सबलिंगुअल ग्लैंड। दोस्तों नाम से ही स्पष्ट है कि सबलिंगुअल, सबलिंगुअल का मतलब हो गया कि जीभ के नीचे। कहाँ पे स्थित है, जीभ के नीचे, यानी ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे जो अपनी जीभ है उस जीभ के नीचे एक ग्लैंड होती है जिसे किस नाम से जाना जाता है, सबलिंगुअल ग्लैंड। ये ग्लैंड क्या करती है, इससे रिविनस की नलिकाएं निकलती है। कौन सी नलिकाएं हैं, रिविनस की नलिकाएं। जैसे ये रही, ये रही और ये रही। ये रिविनस की नलिकाएं क्या करती है, रिविनस की नलिकाएं जो है वो जीभ के नीचे से ये जो है ग्लैंड है सबलिंगुअल, इससे लार को लेती है और मुख गुहा तक छोड़ती है। ठीक है दोस्तों। और तीसरी ग्लैंड की अगर यहाँ पे अपन बात करने जाएं तो तीसरी ग्लैंड दोस्तों है वो है सब मैंडिबुलर ग्लैंड। और नाम से स्पष्ट है कि मैंडिबल यानी कि नीचे वाला जो जबड़ा होता है उस नीचे वाले जबड़े के यहाँ पे ये सब मैंडिबुलर ग्लैंड स्थित होती है। और ये सब मैंडिबुलर ग्लैंड क्या होती है, यहाँ पर स्थित होती है दोस्तों। और ये क्या करती है कि यहाँ से जो अपना लार का सिक्रेशन है वो यहाँ तक पहुँचाती है। किसके द्वारा, वार्टन्स नलिका यानी वार्टन्स डक्ट के द्वारा अपना जो सिक्रेशन है वो पहुँचाती है। तो दोस्तों सलाइवरी ग्लैंड्स यानी लार ग्रंथियों की बात करी तो कितनी हो गई, तीन जोड़ी। सबसे पहले बात करें तो पैरोटिड ग्लैंड कान के नीचे होती है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि है और रिविनस नलिका के द्वारा अपना लार का सिक्रेशन ऊपर वाले जबड़े के सेकंड मोलर के पास पहुंचाती है। क्लियर। दूसरी ग्लैंड है सबलिंगुअल ग्लैंड जो कि जीभ के नीचे स्थित होती है और रिविनस नलिका के द्वारा अपना सिक्रेशन है वो ओरल कैविटी में पहुंचा देती है। तीसरी जो ग्लैंड है वो सब मैंडिबुलर ग्लैंड है, मैंडिबल्स के नीचे होती है और वार्टन्स नलिका इसकी हेल्प करती है जो कि किसको लेके आती है, लार को लेकर के आती है। दोस्तों अब लार ग्रंथियों के बाद में अपन बात करते हैं अग्नाशय यानी कि पेनक्रियाज की। अग्नाशय या पेनक्रियाज जो है ये भी एक ग्लैंड है जो कि क्या करती है, पाचन का जो पाचन के अंदर क्या करती है, हेल्प करती है अपने सिक्रेशंस की सहायता से। तो दोस्तों इसके बारे में अगर बात करें तो ये एक प्रकार की मिश्रित ग्रंथि है, मिक्स्ड ग्लैंड है। मिश्रित ग्रंथि या मिक्स्ड ग्लैंड क्या होती है, वो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों तरीके का सिक्रेशन करती है। एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों भाग होने का मतलब है बहिस्रावी और अंतःस्रावी। ये क्या होती है, बहिस्रावी भाग क्या करता है इसका, अग्नाशयी रस यानी पेनक्रियाटिक जूस इसी भाग से स्रावित होता है और विरसंग नलिका से ड्यूडिनम में पहुंचकर पाचन में क्या करता है, सहायता करता है। यानी डायरेक्ट ब्लड में नहीं मिलता है, हॉर्मोन्स के सहायता से नहीं होता है। डायरेक्ट अपना सिक्रेशन क्या करता है, अग्नाशयी रस जो है, पेनक्रियाटिक जूस जो है इस भाग से सिक्रेट होता है और विरसंग नलिका से क्या करता है, ड्यूओडिनम में पहुंचता है। और ड्यूओडिनम किसका पार्ट है, छोटी आंत का पार्ट है, उसमें पहुंचता है और पाचन में हेल्पफुल होता है। इसका जो अंतःस्रावी भाग होता है, अंतःस्रावी भाग क्या करता है, चार तरीके की सेल्स होती है उसमें, अल्फा सेल्स होती है, बीटा सेल्स होती है, डेल्टा सेल्स होती है और पीपी सेल्स होती है, पेनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड सेल्स होती है। तो यहाँ से क्या होता है, अल्फा सेल्स किसका सिक्रेशन करती है, कौन से हार्मोन का सिक्रेशन करती है, ग्लूकेगोन हार्मोन का, जो कि ब्लड में जाता है और अपना काम करता है। बीटा सेल से किसका स्रावण होता है, इंसुलिन का। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ग्लूकेगोन का सिक्रेशन किससे होता है, अल्फा सेल से होता है। और इंसुलिन का सिक्रेशन किससे होता है, बीटा सेल से होता है। और ये जो डेल्टा सेल्स है ये सोमेटोस्टेटिन हार्मोन का सिक्रेशन करती है और पीपी सेल्स यानी जिसे बोलेंगे पेनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन का सिक्रेशन करती है ये पीपी सेल्स। ठीक है दोस्तों, तो ये बात हो गई, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट अल्फा और बीटा सेल्स का ध्यान रखना है। अल्फा ए से शुरू होता है, बीटा बी से शुरू होता है, ग्लूकेगोन जी से शुरू होता है, इंसुलिन आई से शुरू होता है। A B C D E F G H I, पहले जी आता है तो ग्लूकागोन पहले वाले से अल्फा से, बाद में आई आता है तो बीटा से हो गया इंसुलिन। ध्यान रखना है, ऐसे याद रखना है। अल्फा से ग्लूकागोन यानी जी पहले आता है और बीटा से इंसुलिन आई बाद में आता है। ओके, अब बात करते हैं कि जो लैंगरहैंस, ये जो alpha cell, beta cells, delta, PP cells, ये क्या होती है, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं बोल देते हैं। लैंगरहैंस द्वीप समूह होता है कहाँ पे, अग्नाशय के अंदर पेन पेनक्रियाज में। तो लैंगरहैंस द्वीप समूह की कुछ कोशिकाएं होती है, वो चार टाइप की, अल्फा, बीटा, डेल्टा और पीपी सेल्स होती है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर इनके काम दे रखे हैं कुछ ना कुछ। सबसे पहले काम दिया है किसका, इंसुलिन का। इंसुलिन हमारे रक्त में शर्करा स्तर को घटाता है, यानी इंसुलिन क्या करता है, इंसुलिन क्या करता है, ब्लड के अंदर ग्लूकोज को घटाता है, ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज का लेवल है उसे कम करता है। जबकि ग्लूकेगोन रक्त में शर्करा स्तर को बढ़ाता है, जबकि ग्लूकेगोन क्या करता है, ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल को क्या करता है, बढ़ाता है। यानी ग्लूकेगोन है तो ग्लूकोज को बढ़ाएगा, ध्यान रखना है किसमें, ब्लड में। एक दूसरे के विरोधी हार्मोन, एंटागोनिस्टिक हार्मोन है, यानी एक तो ग्लूकोज लेवल बढ़ा रहा है और एक ग्लूकोज लेवल को कम कर रहा है, तो एक दूसरे के विरोधी हार्मोन हो गए, तो इनको क्या बोलते हैं, एंटागोनिस्टिक हार्मोन कहते हैं। इनको क्या बोलते हैं, एंटागोनिस्टिक हार्मोन बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये किस टाइप के हार्मोन हो गए, एंटागोनिस्टिक हार्मोन हो गए, एक दूसरे के विरोधी हार्मोन हो गए। फिर नेक्स्ट है दोस्तों सोमेटोस्टेटिन हार्मोन हमारी शारीरिक वृद्धि को नियंत्रित करता है। सोमेटोस्टेटिन कहाँ से रिलीज हो रहा है, डेल्टा सेल से। तो ये क्या करता है, हमारी जो फिजिकल ग्रोथ है, शारीरिक वृद्धि है, उसको क्या करता है, ये कंट्रोल करता है।
इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट है पीपी हार्मोन। पीपी हार्मोन बोले तो पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन। ये क्या करता है, ये अग्नाशयी रस यानी पैनक्रियाटिक जूस का जो सिक्रेशन होता है उसको क्या करता है, ये कम करता है। पीपी हार्मोन जो लास्ट में है इसके बारे में बात कर रहे हैं। तो पीपी हार्मोन या पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन क्या करता है, अग्नाशयी रस पैनक्रियाटिक जूस के स्रावण को कम करता है, यानी उसके सिक्रेशन को क्या कर देता है, कम कर देता है। दोस्तों अब दो चीज़ अपने को ध्यान में रखनी है कि रक्त में जो शर्करा होती है यानी कि जो ग्लूकोज होती है, इंसुलिन तो क्या कर देता है, उसको कम कर देता है, और ग्लाइकोजन उसको क्या करता है, ब्लड में उसको बढ़ाता है। सॉरी, लीवर में क्या होता है, लीवर के अंदर जो इंसुलिन हो हार्मोन काम करता है वो ग्लूकोज को किसके अंदर कन्वर्ट करता है, ग्लाइकोजन में। अगेन मैं गलत बोल रहा हूँ, एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ, सुनिए। रक्त में जो शर्करा होती है उसको क्या करता है, इंसुलिन कम करता है। इंसुलिन कम किस तरीके से करता है कि जो ग्लूकोज होती है वो ग्लूकोज क्या होती है, लीवर के अंदर ग्लाइकोजन में बदल जाती है। किस में बदल जाती है, ग्लाइकोजन में। यानी ग्लूकोज है वो ग्लाइकोजन में बदल गई तो रक्त में, रक्त के अंदर ग्लूकोज की क्या आ जाएगी, कमी आ जाएगी, ठीक है। और ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना यह कहलाता है ग्लाइकोजेनेसिस। यानी ग्लूकोज का बनना क्या कहलाता है, सॉरी ग्लाइकोजन का बनना क्या कहलाता है, ग्लाइकोजेनेसिस। क्या कहलाता है, ग्लाइकोजेनेसिस। अब यहां से बात करूं कि जो ग्लाइकोजन है, इस ग्लाइकोजन को कौन तोड़ता है, ग्लूकेगोन तोड़ता है। इस ग्लाइकोजन को ग्लूकेगोन तोड़ता है किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। तो ग्लाइकोजन टूटेगा तो ग्लूकोज बढ़ेगा, तो ब्लड के अंदर ग्लूकोज बढ़ाता कौन है, ग्लूकेगोन बढ़ाता है। ग्लूकेगोन कैसे बढ़ाता है, ग्लाइकोजन को तोड़ता है ग्लूकोज के अंदर। ग्लाइकोजन को तोड़ता है किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर, जिससे क्या बढ़ती है, ग्लूकोज बढ़ती है रक्त के अंदर, ठीक है। और ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में बदलना क्या कहलाता है, ग्लाइकोजेनोलाइसिस। ग्लाइकोजेनोलाइसिस। ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना कहलाता है ग्लाइकोजेनेसिस, लेकिन ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में बदलना कहलाता है ग्लाइकोजेनोलाइसिस। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है।
तो अब यहाँ से अपन क्या कह सकते हैं कि इंसुलिन की कमी से क्या होता है, रक्त में शर्करा स्तर में वृद्धि होती है, जिससे क्या हो जाता है, डायबिटीज़ मेलाइटस हो जाता है। यानी इंसुलिन जो क्या करती है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल करके ब्लड से ग्लूकोज को कम करती है। लेकिन अगर इंसुलिन की ही कमी हो गई तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं कर सकते, यानी ब्लड के अंदर ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा रह जाएगी, जिससे एक रोग हो जाएगा, डायबिटीज़ मेलाइटस कहते हैं। अब डायबिटीज़ मेलाइटस दोस्तों क्या होता है, दो टाइप का होता है, एक तो होता है टाइप फर्स्ट, एक होता है टाइप सेकंड। ठीक है दोस्तों, टाइप सेकंड और टाइप टाइप फर्स्ट और टाइप सेकंड। टाइप फर्स्ट को बोलते हैं I D D M, यानी इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ मेलाइटस, और दूसरा होता है N I D D M, non insulin dependent diabetes mellitus. तो टाइप फर्स्ट वाला है वो जुवेनाइल डायबिटीज़ मेलाइटस भी कहलाता है, यानी बचपन से ही हो जाता है। इसमें क्या होती है, बीटा सेल्स ही नष्ट हो जाती है। बीटा सेल्स ही नष्ट हो गई तो इंसुलिन बनेगा ही नहीं, बनेगा ही नहीं तो उसमें ऑलवेज इंसुलिन की कमी रहेगी। ठीक है, यानी वो बंदा इंसुलिन पे डिपेंडेंट हो गया, कम उम्र में ही ये हो जाता है, यानी वो क्या हो गया, हमेशा हमेशा के लिए इंसुलिन पे डिपेंड हो गया। तो इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ मेलाइटस में क्या होता है, बीटा सेल्स नष्ट हो जाती है, जिससे इंसुलिन की क्या आ जाती है, कमी। दूसरा है non insulin dependent diabetes mellitus, ये वंशागति से होता है, इनहेरिटेंस होता है, यानी दादा में था, बाप में था, फिर उससे उसके बेटे में चला गया। ये ज़्यादा वजन की वजह से होता है। अगर अनियमित दिनचर्या हो जाए तो इसमें भी इसका रोल होता है, और 45 वर्ष या उससे ज़्यादा की उम्र हो जाए तो उसमें होने की ये क्या हो जाती है, संभावनाएं बढ़ जाती है। अब एक और एक नोट है यहाँ पर बहुत प्यारा सा कि गर्भावस्था में भी कुछ महिलाओं में डायबिटीज़ हो जाता है, जो कि गर्भावस्था पूरी होने पर ठीक भी हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से यहाँ पे एक थोड़ा सा कंट्रोवर्सी हो गई थी एक बार के लिए, हो जाती है, मनुष्य है, गलती कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ ध्यान रखना है, बहुत दो इंपॉर्टेंट टर्म है, एक तो ग्लाइकोजेनेसिस है, यानी ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना ग्लाइकोजेनेसिस है, और ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में बदलना ग्लाइकोजेनोलाइसिस है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच. जय हिंद जय भारत। बने रहिए, दोस्तों से शेयर कीजिए और खूब मन लगा करके पढ़िए, आपका सिलेक्शन पक्का होगा। जय हिंद जय भारत।